Virat the run machine Kohli, लेकिन टी ट्वेंटी और ओडीआई में तो ये मशीन सही से काम कर रही है, लेकिन जब बात आती है लाल गेंद की तो इस मशीन में कुछ दिक्कतें आ रही हैं। और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ये बात कह रहा है virat kohli का प्रदर्शन। आप ये देखिए, virat kohli जैसा खिलाड़ी सर जो लगातार जब मन चाहा तब शतक लगा सकता है, उसका पिछले तीन साल से टेस्ट फॉर्मेट में शतक नहीं आया है। आप ज्यादा दूर जाओ ही मत, border gavaskar trophy की तीन पारियों में मात्र छिहत्तर रन, पच्चीस का औसत। virat kohli दिल्ली के छोले भटूरे काम नहीं आए लग रहा है मुझे। अब कहीं ना कहीं सर इनको इंदौर का जलेबी और पोहा से कुछ एनर्जी लेनी पड़ेगी।
बिल्कुल, जिस तरह से virat kohli का जो प्रदर्शन है टेस्ट क्रिकेट में लगातार फैंस को भी परेशान कर रहा है और लगातार जो टीवी पे जो खबरें चलती आ रही हैं, जो सोशल मीडिया पे खबर चलती आ रही हैं, उसमें भी कहीं ना कहीं virat kohli को जो है ये चीज़ें परेशान कर रही हैं। और उम्मीद करते हैं कि virat kohli जो है जिस तरह का रिकॉर्ड उनका इंदौर के मैदान पर है वो निखर कर सामने आएगा। और virat kohli जैसा बल्लेबाज जिस तरह से उन्होंने उन्होंने वनडे में शतक लगाया, टी ट्वेंटी में शतक लगाया, तो उम्मीद करते हैं कि नागपुर और दिल्ली के बाद जो है अब उनका जैसे हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि भाई अब तो यहाँ पर शतक आ जाना चाहिए। और मुझे पूरा भरोसा है कि दोहरा शतक यहाँ पर लगाया उन्होंने इंदौर के मैदान पर।
दोहरा शतक लगाया, दो सौ ग्यारह रन की वो पारी खेली थी तीन सौ बयालीस गेंदों में लगभग, और इससे अच्छा मौका हो ही नहीं सकता कि होलकर की, होलकर स्टेडियम की लाल मिट्टी की पिच पर लगातार इस लाल गेंद को इतना मारे कि ये गेंद हद से ज्यादा लाल हो जाए। virat kohli के लिए इससे बड़ा मौका अब नहीं हो सकता।
और मुझे तो एक फिल्म का डायलॉग याद आ रहा है इस virat kohli को देखकर।
बताइए।
virat kohli का जिस तरह से अभी एटीट्यूड चला ना, एक बार मैं जो बोल देता हूँ उसके बाद मैं फिर सबकी सुनता हूँ। तो इस बार विराट सबकी सुनेंगे और सबकी सुनेंगे तो सबकी सुनने का मतलब कि सारे फैंस की सुनेंगे।
अच्छा, हाँ बिल्कुल, सबकी मुराद पूरी होगी, सभी फैंस की।
दिल्ली के छोले भटूरे अब यहाँ के हजम होंगे, दिल्ली के छोले भटूरे जो है यहाँ के हजम होंगे। और virat kohli जो है इंदौरी पोहा जब खाएंगे ना जलेबी के साथ में, तो हंड्रेड परसेंट मुझे उम्मीद है कि virat kohli यहाँ पर दोहरा शतक फिर से मारेंगे,
बिल्कुल, दोहरा शतक लाएंगे और रनों की जो वो कमी है उसको यहां पर पूरा करेंगे, उस सूखे को वो खत्म करेंगे।
पूरा करेंगे।
अब ऑस्ट्रेलिया सामने है, होलकर स्टेडियम है और virat kohli को रनों की जरूरत है। इससे अच्छा कॉम्बिनेशन virat kohli की भूख बढ़ाने के लिए हो नहीं सकता, तो इसलिए हाँ
और virat kohli को खास तौर से ध्यान रखना पड़ेगा कि भैया अब ऑस्ट्रेलिया नहीं है उनके सामने, अब उनके सामने बहुत कमजोर टीम सोच के चलो आयरलैंड जैसी टीम है, क्योंकि दो आ, मुकाबले हार चुकी है यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया।
बिल्कुल, बहुत ज्यादा, बिल्कुल
अब अगले दो मुकाबले हराने, एक तो इंदौर में और एक यहाँ पर अहमदाबाद में। तो दोनों ही जगह ऑस्ट्रेलिया टीम जो है खेल नहीं पाई है। टेस्ट मैच जो है अगर देखें इस मैदान पर पहली बार वो जो है खेलने उतरेंगे, तो कहीं ना कहीं virat kohli के पास मौका है अपने आप को प्रूव करने का, अपने आप को साबित करने का, क्योंकि इंदौर का मैदान उनके लिए बहुत ज़्यादा लकी है।
बिल्कुल, ये आखिरी मौका होगा उनके पास कि आपको इंदौर से बढ़िया मैदान फॉर्म में वापसी करने के लिए मिलेगा नहीं। तो virat kohli अब मत चूकना।